टाटा का सबसे ज़्यादा जो नाम किस गाड़ी ने कमाया है तो भैया जी ये गाड़ी है। इस गाड़ी ने टाटा का इतना ज़्यादा नाम, ब्रांड वैल्यू इतनी ज़्यादा बढ़ा दी है। आज की डेट में दस टायरा की मार्केट पूरी हाई स्टैंडर्ड पर चली गई है और इस गाड़ी का हम आपको रिव्यू देने वाले हैं। तो चलिए जल्दी से करते हैं इस गाड़ी का डिटेल्ड रिव्यू स्टार्ट। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है जसपाल सिंह और मैं आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं हमारे YouTube channel Gill truck body Samana पर। आज आपके लिए लेकर आए हैं हम अट्ठाईस अठारह दो हज़ार तेईस मॉडल की BS6 गाड़ी। बहुत ही शानदार गाड़ी है और ये दो वर्जन में आती है। एक तो काउल वर्जन यहाँ पर आप देखते हो और साथ में सिग्ना भी यहाँ पर मॉडल मिल जाता है, जिसमें आपको एसी कैबिन आपको ऑप्शन में यहाँ पर टाटा कंपनी दे देती है। पर उसमें ये चार तरह की यहाँ पर ये गाड़ी आती है। डेक लेंथ है, व्हील बेसिस है, वो चार तरह की व्हील बेसिस है। अगर आप सिग्ना कैबिन लेते हो तो सिर्फ आपको जो 25 फीट वाली डेक लेंथ है उसमें आपको सिग्ना मिलेगा, बाकी तीनों में आपको काउल का ऑप्शन यहाँ पर मिल जाता है। तो सबसे पहले हम इस गाड़ी के यहाँ पर ओवरऑल रिव्यू करने से पहले आपको इसका प्राइस टैग बताते हैं। आज के समय में 2023 जनवरी की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर ये गाड़ी अभी पड़ रही है 30 लाख के ऊपर की। यह, ये गाड़ी अभी अनंतनाग कश्मीर की ये गाड़ी है, फेयर डील मोटर्स वालों ने ये गाड़ी बिल की है। तो सबसे पहले हम गाड़ी का फ्रंट लुक शुरुआत करते हैं, उसके बाद सारी ट्रांसमिशन लाइन समझेंगे कैसे गाड़ी की पावर ट्रेन है। क्योंकि मैंने यहाँ पर, मैं लखनऊ प्लांट भी गया हूँ, जमशेदपुर प्लांट भी गया हूँ, मैंने ये गाड़ी खुद वहाँ पर अपनी आंखों से बनती हुई देखी है, कैसे असेंबली लाइन है, कैसे यहाँ पर इस गाड़ी की चेसिस बनती है, डैशबोर्ड किस तरह से बनता है, कैसे यहाँ पर छोटे-छोटे पार्ट्स हैं, जो लाइन है, ट्रांसमिशन लाइन है या एक्सल्स लाइन है, इंजन लाइन है, किस तरह से वो बन रही है, वो सारी प्रोसेस मैंने खुद अपनी आंखों से देखा है। तो उसके बाद जो हम बॉडी बनाने वाले हैं, क्या हमको बॉडी में क्या चेंजेस करने चाहिए, वो भी हम आपको इसी वीडियो में बताएंगे। और फुल वीडियो आपकी इसको बॉडी लगाने के बाद वो भी मैं यूट्यूब पर डालूंगा। तो सबसे पहले जो काउल मॉडल आता है, सेम काउल मॉडल आ रहा है जो BS3 में था, BS4 में था, BS6 में भी था, 2022 तक, 23 में भी उन्होंने यही मॉडल रखा है। अट्ठाईस अठारह की यहाँ पर बैजिंग रहती है। सी का मतलब होता है क्यूमिंस का गाड़ी में यहाँ पर इंजन लगा हुआ है। 28 का मतलब है अट्ठाईस हज़ार के जी, अट्ठाईस टन का यहाँ पर जी बी डब्ल्यू जो पेलोड मिलेगा आपको 18 टन का है, 10 टन की यहाँ पर बॉडी हो जाती है। 25 फीट की ये डेक लेंथ के साथ गाड़ी है। 180 हॉर्स पावर, 140 किलोवाट की यहाँ पर आपको पावर मिल जाती है। और अगर हम यहाँ पर टॉर्क की बात करें तो 850 न्यूटन मीटर की गाड़ी की टॉर्क है। बहुत ही बढ़िया गाड़ी ऑन रोड परफॉर्मेंस देती है। एवरेज की बात करें, माइलेज की बात करें तो यहाँ पर 4 प्लस की यहाँ पर माइलेज 28 टन के यहाँ पर दबाव में ये गाड़ी आराम से देती है। अगर खाली गाड़ी आप लेकर जा रहे हो तो 6 प्लस की एवरेज ये आराम से देती है। और यहीं पर टाटा का यहाँ पर मार्किंग लोगो रहता है, टाटा की यहाँ पर ब्रांडिंग रहती है। अगर सेंटर ग्रिल उठाकर यहाँ पर मैं आपको बताऊं तो यहाँ पर सेंटर ग्रिल उठाकर intercooler, radiator, house piping, water body और अंदर ब्लोअर बॉक्सेस और ऊपर से यहाँ पर एयर, एयर इंटेक्स के यहाँ पर पाइप्स रहते हैं। और साथ में जो वायरिंग है, तो सारी यहाँ पर क्लीन एज से यहाँ पर साइड पर माउंटेड की है। पर यहाँ पर थोड़ा सा जो डैशबोर्ड है वो यहाँ से क्रैकिंग हो जाती है या यहाँ से क्रैकिंग हो जाती है, पुरानी गाड़ी आप देखी होंगी यहाँ से। तो उसके लिए हम यहाँ पर इस गाड़ी को अंदर से और बाहर से दोनों तरह से डबलिंग करेंगे, उसको पैचिंग करेंगे एंगल और पत्ती के साथ। और अगर हम बात करें यहाँ पर बम्पर की, तो यहाँ पर हैवी बम्पर है, छः छः बोल्ट यहाँ पर दोनों साइड पर लगाए हुए हैं। नीचे वाला बम्पर भी बहुत ज़्यादा हैवी दिया हुआ है और उस हिसाब से यहाँ पर डबल हेडलाइट्स कंपनी देती है। यहाँ पर हेडलाइट्स हमने को लगानी पड़ती है, साथ में इंडिकेटर्स भी यहाँ पर मिल जाते हैं। और यहीं पर साइड प्रोफाइल की बात करें तो साइड प्रोफाइल में सबसे ज़्यादा ज़रूरी आ जाता है एक्सल। टाटा का सेवन टन हैवी एक्सल यहाँ पर रिवर्स इलिया टाइप अपने को मिल जाता है। टायर साइज अपने को मिल, मिल जाता है two ninety five slash ninety R twenty sixteen P R के यहाँ पर रेडियल ट्यूब टायर्स अपने को यहाँ पर मिल जाते हैं। अपोलो के टायर्स आए हुए हैं, हैवी रिम है। और जो आगे जो सस्पेंशन दी हुई है वो पैराबोलिक लीफ स्प्रिंग्स अपने को मिल जाती है। चार पट्टा कमानी यहाँ पर अपने को मिल जाती है। और जो डैशबोर्ड की हाइट है वो ज़्यादा नहीं रखी हुई, बिल्कुल ठीक है, साढ़े पाँच फीट की हाइट पर ये डैशबोर्ड अपने को मडगाड़ यहाँ पर मिल जाता है। और रही पर बात कर लेते हैं हम गाड़ी में यहाँ पर जो डेक लेंथ की आपको मैंने पहले बात की है, चार तरह की डेक लेंथ है, वो है तेईस फीट, पच्चीस फीट, अट्ठाईस फीट और बत्तीस फीट। चारों तरह में आप डेक लेंथ में आपको यूज़ कर सकते हो, अलग अलग एप्लीकेशन के लिए वो बनी हुई है। और उसमें सबसे बढ़िया खास बात है, हर एक डेक लेंथ में हर एक तरह का यहाँ पर व्हील बेस है, जो टायरों की पोजीशन है वो भी यहाँ पर वेरी करती है। तो टायर वगैरह घिसते नहीं है गाड़ी की, हाई माइलेज परफॉर्मेंस भी गाड़ी आपको देती है और एक बेहतर आपको यहाँ पर प्रोडक्ट टाटा बना कर देती है। दो बैटरीज दी हुई हैं बारह बारह वोल्ट की, चौबीस वोल्ट गाड़ी में करंट देती है, नब्बे एम्पियर का यहाँ पर एम्पियर करंट आ जाता है। यहीं पर देखो डीजल पंप का यहाँ पर काम दिया हुआ है, साइड से ही यहाँ पर उसको खोलकर आप पंप वगैरह लगा सकते हैं। Inlet valve and outlet valve यहाँ से दिया हुआ है, कट ऑफ स्विच भी यहाँ पर दिया हुआ है। दो प्रेशर टैंक की साइड माउंटेड है, बिल्कुल अच्छी तरह से है। अगर आपने यहाँ पर डीजल टैंक एक्स्ट्रा लगवाना है तो यहाँ पर काफ़ी स्पेस दी हुई है, वहाँ पर आप 200 लीटर से लेकर 300 लीटर का आसानी से यहाँ पर आप बड़ा टैंक लगवा सकते हो। यहीं पर चेसिस की बात करें तो दो सौ पचासी एम एम की यहाँ पर चेसिस की हाइट दी हुई है, साढ़े आठ एम एम थिकनेस दी हुई है, मोटाई है वो साढ़े आठ एम एम कर दिया 2023 में। और जो ऊपर से फ्लैंक लेंथ है वो पैंसठ एम एम कर दिया है, ज़्यादा बड़ा डाया यहाँ पर बना दिया है। यहाँ पर यूनिवर्सल शाफ्ट दे सकते हो आप, यहाँ पर एक जॉइंट यहाँ पर दिया हुआ है, उसको हैवी मेम्ब्रेन के साथ यहाँ पर उसको कवर भी किया हुआ है। नीचे यहाँ पर एस सी आर सिस्टम है, जो ए टी एस सिस्टम है, आफ्टर ट्रीटमेंट सिस्टम, वो नीचे लगाया हुआ है। उसमें D O C, D P F, अमॉक्स, यहाँ पर पर्टिकुलेट मैटर्स बिल्कुल फिल्टर होकर ही और BS6 गाड़ी को नॉर्म्स को जो फॉलो कर कर ये गाड़ी यहाँ पर दौड़ती है। और यहीं पर बात कर लेते हैं हम गाड़ी में यहाँ पर मेन एक्सल की। यहाँ पर जो अपने को मेन एक्सल मिल जाता है वो Tata single reduction R A one one zero L D का यहाँ पर एक्सल मिल जाता है। बहुत ही लाजवाब एक्सल है और किसी तरह की आज तक कमी नहीं आई एक्सल में। साथ में यहाँ पर डमी एक्सल की प्लेसमेंट की हुई है। ये दोनों जो एक्सल्स हैं जो टेंडम वेट बनाते हैं वो 21 टन का बनाते हैं, फ्रंट एक्सल 7 टन का बनाता है, तो टोटल जी बी डब्ल्यू हुआ 28 टन। 28 टन की ये गाड़ी ओवरऑल बन जाती है। कमानियाँ यहाँ पर बहुत ही सेमी इलिप्टिकल लीफ स्प्रिंग्स आपको यहाँ पर मिल जाएगी, हैवी कमानी यहाँ पर मिल जाएगी। और साथ में जो स्पेयर व्हील है वो यहाँ पर 25 फीट डेक लेंथ में यहाँ पर साइड माउंटेड दिया हुआ है। जो तेईस फीट आती है उसमें इनर आ जाता है, बाकी बत्तीस फीट और अट्ठाईस फीट उसमें भी यहाँ पर साइड माउंटेड दिया हुआ है। और यहीं पर बात कर लेते हैं हम बैक साइड में अपने को क्या क्या फंक्शंस मिल जाते हैं। तो यहाँ पर रिवर्स पार्किंग सेंसर्स मिल जाते हैं, तो बजर के तौर पर काम करते हैं और एलईडी टेल लैंप्स अपने को मिल जाते हैं, हैवी बम्पर मिल जाता है। चेसिस भी यहाँ पर पीछे से काफ़ी हैवी है, पर जो सुराख है वो बड़े दिए हुए यहाँ हम कवर कर लेंगे। स्टॉपर अपने को दो स्टॉपर्स अपने को यहाँ पर मिल जाते हैं। तो यहाँ पर ड्राइवर साइड में अपने को यहाँ पर सेम काम मिल जाता है, बट यहाँ पर ये स्पेस खाली दी हुई है। यहाँ पर बॉडी बिल्डर अपना यहाँ पर टूल बॉक्स वगैरह या किचन बॉक्स यहाँ पर आसानी से यहाँ पर बना सकता है, ताकि वो ड्राइवरों के लिए या यहाँ पर कंडक्टरों के लिए फायदेमंद हो सके। और यहीं पर हम बात कर लेते हैं, साइड मडगार्ड्स भी दिए हैं, साइड सेफ्टी, और दिल्ली वाली गाड़ी है उनके लिए साइड सेफ्टी टाटा यहाँ पर ऊपर लगा कर देती है। और यहीं पर बात कर रहे हैं हम एडब्ल्यू टैंक की, पैंसठ लीटर की कैपेसिटी का यहाँ पर हाई पॉलीमर का यहाँ पर एडब्ल्यू टैंक आपको यहाँ पर मिल जाता है। ऊपर यहाँ पर उसका आ, सारी माउंटिंग रहती है और यहाँ से आप उसको फिल्टर आपको यहाँ पर चेंज कर सकते हो यहाँ पर खोलकर। और साइड से यहाँ पर अगर बात करें तो जो डीजल टैंक है वो भी इनर पार्ट पर माउंटेड, पहले थोड़ा सा बाहर आता था, अभी यहाँ पर इनर माउंटेड पर कर दिया है। ये तीन सौ पैंसठ लीटर की कैपेसिटी का है। अगर आप यहाँ पर कंपनी में जो ब्राउचर दिया है उसमें 200 लीटर का अलग से ऑप्शन भी दिया हुआ है कि आप 200 लीटर इसमें अलग लगवा सकते हो। गियर बॉक्स की बात करें, सिक्स स्पीड आगे की तरफ गियर बॉक्स है और एक रिवर्स गियर है। 950 जी का यहाँ पर अपने को मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ गियर बॉक्स मिल जाता है। यहाँ पर ये जो गियर बॉक्स है वो रॉड के साथ है। आजकल जो मैंने जब प्लांट विजिट किया तो वहाँ पर सारे गियर है वो केबल शिफ्टेड आ रहे हैं, वो भी बहुत बढ़िया है। केबल शिफ्ट जो अल्ट्रा कैबिन आ रहे हैं, सिग्ना कैबिन, उसमें यहाँ पर केबल शिफ्टिंग हो रही है। काउल में अभी वो नहीं आया है। और यहीं पर बात कर लेते हैं हम स्टीयरिंग बॉक्स की, तो यहाँ पर इस गाड़ी में यहाँ पर राने और जेड एफ का यहाँ पर स्टीयरिंग बॉक्स अपने को मिल जाता है। अगर एबीसी पेडल्स की बात करें, यहाँ पर एक्सीलेटर टोटल इलेक्ट्रॉनिक है, ब्रेक से यहाँ पर वेबको के pressure brakes plus ABS brakes आपको साथ में मिल जाएंगे। जो अपने को क्लच मिल जाता है वो यहाँ पर 380 एम एम डाई का pusher type single plate dry friction organic line, lining के साथ यहाँ पर अपने को क्लच मिल जाता है। हैंड ब्रेक यहाँ पर बिल्कुल राइट साइड पर दी हुई है। एक बार यहाँ पर मैं आपको ऊपर चढ़कर सारे जो गाड़ी के यहाँ पर पॉइंट्स हैं वो इजीली हैं, यहाँ पर दे दो बहुत ही आसानी से। हैंड ब्रेक भी यहाँ पर साथ में है। और इस गाड़ी में यहाँ पर तीन फ्यूल इकोनॉमी मोड्स यहाँ पर मिल जाते हैं। तीन फ्यूल इकोनॉमिक स्विचेस आपको मिल जाते हैं, लाइट, मीडियम और हैवी। तो यहाँ पर अच्छी माइलेज के लिए आप उसको उपयोग कर सकते हो। यहाँ पर दो यहाँ पर रीजनरेटिव प्रोसेसेस हैं और इंजन लाइट्स, और यहाँ पर चेक इंजन लाइट्स आ जाते हैं, हैजर्ड स्विच आ जाता है, और यहाँ पर RPM meter, temperature meter, kilometre, fuel temperature यहाँ पर सब आ जाता है। जैसे ही हम गाड़ी स्टार्ट करते हैं तो यहाँ पर देते हैं प्रेशर वास, डीएफ टैंक की जानकारी, एवरेज फ्यूल एफिशिएंसी अपने को मिल जाती है, लाइट मीडियम कौन सी गाड़ी है, न्यूट्रल गियर में तो न्यूट्रल हो जाती है, टेम्परेचर, और सब ऑटोमीटर, सब ट्रिप की जानकारी अपने को यहाँ पर मिल जाती है। स्टीयरिंग बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है और यहाँ से आप वाइपर मशीन वगैरह चला सकते हो, यहाँ पे आप हेडलाइट से कंट्रोल कर सकते हो। तो यहाँ पर ब्लोअर दिया हुआ है, ये सारा यहाँ पर ब्लोअर का सिस्टम रहता है। और यहाँ पर गियर बॉक्स मैं आपको पहले ही बताया, सिक्स स्पीड आगे और एक रिवर्स गियर अपने को मिल जाता है। जो फ्यूज़ बॉक्स है वो गाड़ी का यहाँ पर दिया हुआ है, फ्यूज़ आप सारे यहाँ से आप आसानी से यहाँ पर चेक कर पाएंगे। ईडीसी और वीडीसी के पॉइंट्स वहाँ रहते हैं। काफ़ी अच्छी गाड़ी है। और एक बार मैं आपको यहाँ पर गाड़ी की इंजन साउंड है वो आपको चेक करवाना चाहता हूँ, क्योंकि 180 हॉर्स पावर गाड़ी का इंजन है। तो यहाँ पर मैंने गाड़ी स्टार्ट कर ली है, जैसे ही यहाँ पर मैं एक्सीलेट करूंगा तो आप इंजन साउंड जरूर चेक करना। तो खोलियो, तो जो हम बोनट है वो गाड़ी का यहाँ पर निकाल देते हैं। यहाँ पर आ गया सिक्स सिलेंडर का गाड़ी में यहाँ पर इंजन 180 हॉर्स पावर का और साढ़े आठ सौ न्यूटन मीटर गाड़ी में टॉर्क है। इंजन की जो साउंड है वो मैं आपको यहाँ पर चेक करवाता हूँ। तो यहाँ पर आपने देखा इंजन की साउंड है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। आरपीएम गाड़ी पे लगेज नहीं है, जैसे हम एक्सीलेट करते हैं तो बिल्कुल गाड़ी टाइम नहीं लेती, साथ ही साथ रिस्पॉन्ड कर देती है। जो गाड़ी का यहाँ पर कंट्रोल यूनिट है वो साथ ही साथ इंजन को देता है, भी एक्सीलेट हुई है गाड़ी तो साथ ही साथ, और ब्रेकिंग एफिशिएंसी गाड़ी में लाजवाब है। मैंने खुद ये गाड़ी टेस्ट किया और अट्ठाईस अठारह यहाँ पर टाटा का नाम अगर किस गाड़ी ने बनाया है ना तो ये गाड़ी है। इतना ओवरलोड चला है, आज भी गाड़ी अट्ठाईस अठारह में इतना ज़्यादा जो टर्बो गाड़ी आती थी बहुत ज़्यादा ओवरलोड गाड़ी में डूबा है, बालू गुट्टी का बहुत ज़्यादा काम किया है। आज भी उस गाड़ी ने यहाँ पर इतना ज़्यादा नाम कमाया, टाटा की मार्केट इस गाड़ी ने बनाई है। अगर आपको ये गाड़ी अच्छी लगी हो, अट्ठाईस अठारह आपने यहाँ पर देखी ओवरलोड में चलती हुई बिना किसी दिक्कत के साथ, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कर देना। और मैं आपको मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।